नमस्कार दोस्तों S P study point के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो के माध्यम से BSc fifth semester chemistry paper second का या क्वेश्चन पेपर मैं डिस्कस करने वाला हूँ। ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है जो कि 2023 सत्र में आयोजित कराया गया था। ऐसे विद्यार्थी जिनका एग्ज़ाम रिटर्न पैटर्न के आधार पर होना है, यानी कि जिनकी लिखित परीक्षा होनी है, उनके लिए आज का यह क्वेश्चन पेपर खासकर महत्वपूर्ण होगा। दोस्तों, ये क्वेश्चन पेपर है अवध विश्वविद्यालय का। तो आप चाहे जिस विश्वविद्यालय से बिलोंग करते हो, सेम इसी प्रकार का प्रश्न आपके भी यूनिवर्सिटी में भी पूछा जाएगा। दोस्तों, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कोड दिया गया है, ये पेपर कोड होता है B zero two zero five zero two T, ये कोर्स कोड है, आप लोग चेक कर सकते हैं, सभी विश्वविद्यालय में यही कोड मिलेगा। और केमिस्ट्री का जो पेपर नंबर सेकंड है उसका पेपर टाइटल है rearrangements and chemistry of group elements, ये आपका पेपर नंबर सेकंड है। अगर बात करें पेपर नंबर फर्स्ट की तो ऑर्गेनिक सिंथेसिस ए, ये आपका फर्स्ट पेपर होता है। ठीक है, तो थर्ड ईयर में आपके दो पेपर होंगे। पेपर नंबर एक केमिस्ट्री का जो होगा वो organic synthesis A, paper number second है आपका rearrangements and chemistry of group element. ठीक है, और सभी पेपर पचहत्तर नंबर के होंगे, ये ध्यान रखेंगे, दोनों पेपर जो होंगे वो पचहत्तर पचहत्तर के कराए जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर हम सेक्शन नंबर ए, जिसमें वेरी शॉर्ट प्रकार के प्रश्न होते हैं, यहाँ पर दोस्तों दस क्वेश्चन पूछे गए हैं वेरी शॉर्ट प्रकार के, और तीन नंबर का प्रत्येक प्रश्न है। जिसमें पहला प्रश्न आप देखेंगे पूछा गया है how many pentagons and hexagons are present in C sixty fullerenes. ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन ये पूछा गया था पहला, ये रिपीटेड नहीं है दोस्तों। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की बात करें तो अगला क्वेश्चन है बी नंबर, जिसमें पूछा गया है what are inter halogen compound. Inter halogen compound क्या होते हैं ये आपको बताना है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों, ट्रिपल स्टार से इसको यहाँ पर मैं मेंशन कर दे रहा हूँ, ध्यानपूर्वक इसको देख लीजिएगा। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन जो आपके सम्मुख आ चुका है, जिसमें पूछा गया था why zero group elements are known as noble gas. देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है कि जीरो ग्रुप का जो एलिमेंट्स है उसको नोबल गैस क्यों कहते हैं, इसको एक्सप्लेन कीजिए। देखिए दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में रिपीट हुए हैं। सो आपको जीरो जो आपका ग्रुप एलिमेंट है, जीरो ग्रुप एलिमेंट है, उसको आप कंप्लीटली तैयार करके जाइएगा एग्जाम में। ठीक है, बहुत ही आपको बेनिफिट्स मिलेंगे और यहाँ से रिलेटेड प्रश्न से। अगला क्वेश्चन देखेंगे जिसमें पूछा गया था what is the regeneration of catalyst. Catalyst का मतलब आप समझते हैं, इसको कहते हैं हिंदी में उत्प्रेरक कहा जाता है। क्या कहते हैं? उत्प्रेरक कहते हैं। तो रीजनरेशन ऑफ उत्प्रेरक का जो रीजनरेशन है वो क्या है, इसका क्या अर्थ होता है, ये आपको यहाँ पर बताना है। दोस्तों आपको बता दें ये आपका एक प्रकार का क्वेश्चन पेपर है, ध्यान दीजिएगा, ये एक प्रकार से आप लोग के लिए क्वेश्चन पेपर है, मॉडल पेपर है, ठीक है। यही प्रश्न पत्र अगर आप तैयार कर ले जाते हैं तो जो मैं आपको रिपीटेड बताते चलता हूँ उतना अगर तैयार कर ले जाते हैं तो 75 में से 50 क्वेश्चंस आपको आप मिल जाएंगे हमारे इस क्वेश्चन पेपर से, यानी 50 नंबर आपको मिलेंगे। ओके, चले अगला क्वेश्चन है जिसमें पूछा, पूछा गया दोस्तों, व्हाट इज इनऑर्गेनिक बेंजीन। यहाँ पर क्या बताना है, इनऑर्गेनिक बेंजीन कौन सी है। चलिए क्या क्वेश्चन था, इनऑर्गेनिक बेंजीन का टॉपिक है। तो ये दोस्तों फिलहाल इस बार अगर बात करें हम 2023 सत्र की, तो ये सिद्धार्थ विश्वविद्यालय में आया हुआ था, आजमगढ़ विश्वविद्यालय और अवध विश्वविद्यालय में पूछा जा चुका है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एफ, जिसमें है which elements has the highest oxidation state in four D series of element. Question है कि कौन सा एलिमेंट, इनमें से कौन से एलिमेंट के पास सबसे हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट होता है किस सीरीज में, तो four D series of element में। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, रिपीट होंगे आपके एग्जाम में 2024 और 25 सत्र वाले में। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन देखिएगा, इसमें है एक्सप्लेन द लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन। देखिए लेंथेनाइड सीरीज और एक्टिनाइड सीरीज भी पूछी जा सकती है, तो लेंथेनाइड यहाँ पर कॉन्ट्रैक्शन दिया गया है, लेकिन आप लेंथेनाइड सीरीज तैयार कर लीजिएगा। ओके, इंपॉर्टेंट होगा लेंथेनाइड, क्योंकि एग्जाम में बार बार ये पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम एच नंबर, जिसमें है why transitional element are generally use as catalyst. यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि क्यों जो ट्रांजिशनल एलिमेंट्स होते हैं उनको हम जनरली उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग करते हैं, इसका कारण क्या है ये आप बताइए। कारण और कथन वाला क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। organicchemistry आपकी पूरी है तो इसलिए इस प्रकार के प्रश्न देखने को आपको मिलेंगे। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन आ गया हंड्रेड परसेंट गारंटी। इस प्रश्न को यहाँ पर नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर आई को बी I am P के नाम से, यानी वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट के, ठीक है। इसमें क्वेश्चन है कि what is the order of migratory aptitude of first degree, second degree and third degree alkyl groups in Baeyer Villiger oxidation. तो बायर विगलर एक्सीलेशन का जो ऑक्सीडेशन है इसमें प्रथम, द्वितीय और तृतीय जो एल्किल ग्रुप हैं, first degree, second degree, third degree alkyl group in Baeyer Villiger oxidation, ठीक है। ये इसका आपको ऑर्डर ऑफ मिग्रेशन बताना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। बायर्स विगलर ऑक्सीडेशन, ये गारंटी वाले प्रश्न है, इसलिए मैंने यहाँ पर वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको नोट करा दिया है। क्लियर इतनी चीज़ें। चलिए आगे बढ़ा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर दिया गया है कि what is कार्बोरडम, ठीक है, कार्बोरडम क्या होता है ये क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा, फिलहाल रिपीटेड नहीं है। अगला सेक्शन देखते हैं, सेक्शन नंबर बी की बात करेंगे, जिसमें क्वेश्चन है कि अटेम्प्ट एनी थ्री क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन को आपको यहाँ से हल करने होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन कितने नंबर का, दस नंबर का, तीस नंबर का सेक्शन आपका बी है। इसमें पूछा गया है पहला प्रश्न, describe role of nitrene intermediates in Hofmann Kurtz and Schmidt reaction with mechanism. यहाँ पर दिया, यहाँ पर मैकेनिज्म होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर दिया दिया गया है कि मैकेनिस्टिक्स आउटलाइंस, ठीक है। तो क्वेश्चंस यहाँ पर है कि यहाँ पर रोल आपको बताना है, discuss the role of nitrene और in nitrene intermediate in Hofmann reaction, Kurtz reaction और सिम्ट रिएक्शन। ये तीन प्रकार के नेमिंग रिएक्शन है। पहला है हॉफमान, कोर्टस और सिम्ट रिएक्शन। इसमें जो नाइट्रीन इंटरमीडिएट का रोल है वो क्या है, ये आपको यहाँ पर बताने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो नेमिंग रिएक्शन मैंने बात किया, हॉफमान, कोर्टस, हॉफमान, कोर्टस और सिम्ट, ये तीनों तैयार कर लीजिएगा और इनकी क्रियाविधि मैकेनिज्म तैयार करके जाइएगा, ठीक है। एग्जाम में रिपीट होने वाले क्वेश्चन है। तीसरा प्रश्न दोस्तों, दस नंबर की गारंटी, दस नंबर की मैं गारंटी लेता हूँ, ये फिक्स क्वेश्चन है आपके जो एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन है describe the Michaelis Menten equation, Michaelis Menten equation for the enzyme catalyst and its significance in enzymatic reaction. Question है जो मिचलिस मेंशन का इक्वेशन है वो एंजाइम कैटालिस्ट के लिए क्या है और इनके जो सिग्निफिकेंस है एंजाइमेटिक रिएक्शन के वो बताइए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये तीसरा वाला आपके लिए। ओके, अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, क्वेश्चन नंबर चार, जिसमें है डिस्क्राइब द 18 इलेक्ट्रॉन रूल. जो 18 इलेक्ट्रॉन रूल है वो क्या है, discuss the structure and geometry. Structure भी बताना है और इनकी जियोमेट्री भी बतानी है V C O six and F E C O five का। यहाँ पर आपको क्या बताना है, इनकी जियोमेट्री और इनके स्ट्रक्चर, ठीक है। पहले तो आपको ये बताना है कि 18 इलेक्ट्रॉन रूल क्या है। क्वेश्चंस आपको वेरी शॉर्ट में भी मिल सकता है 18 इलेक्ट्रॉन रूल का, तो आप ये देख लीजिएगा 18 इलेक्ट्रॉन रूल क्या है, ठीक है। इसको मैं ट्रिपल स्टार से मेंशन कर दे रहा हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे पांचवा प्रश्न आ चुका है, जिसकी भी मैं गारंटी लेता हूँ हंड्रेड परसेंट आल विश्वविद्यालय में रिपीट होते हैं प्रश्न, बार बार एग्जामिनर इस क्वेश्चन को प्रश्न पत्र में मेंशन करता है। क्वेश्चन कौन सा है वो, what are the metal carbonyls. Metal carbonyls क्या है, discuss the nature of bonding in metal carbonyls, ठीक है। क्वेश्चन है कि मेटल कार्बोनिल क्या है, इनके नेचर और बॉन्डिंग क्या है वो आप डिस्कस कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है छठा क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि describe a comparative behaviour of second and third period element under the diagonal relationship with special Emphasis on L I M G B E A L and B S I. ठीक है, क्वेश्चन यहाँ पर है कंपेरेटिव बिहेवियर बताना है सेकेंड और थर्ड पीरियड एलिमेंट्स के अंडर डायगोनल रिलेशनशिप्स के द्वारा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायगोनल रिलेशनशिप एग्जाम में आता है और बार-बार एग्जामिनर इस क्वेश्चन को रिपीट करते हैं, तो इसको आप ध्यानपूर्वक देख लीजिएगा एक बार। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया था, सातवां क्वेश्चन, जिसमें एक्सप्लेन द फॉलोइंग, यहाँ पर एक्सप्लेन कर इसमें दिया गया है अनलाइक अदर हैलोजन्स एफ मतलब fluorine does not form the oxy acid. ठीक है, दूसरा है कि पी यानी phosphorus form both P C L five and P C L six, phosphorus pentachloride और फास्फोरस पेंटा, अ, जो है टेट्राक्लोराइड दिया गया है, जिसमें जो एन है nitrogen, nitrogen forms only N S, N C L three. ठीक है, इसका कारण स्पष्ट करना है। अगला क्वेश्चन आ गया क्वेश्चन नंबर आठ, यह हंड्रेड परसेंट गारंटी वाला यह प्रश्न है, गारंटी वाला क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों। यहाँ पर बी I am P लिख दीजिएगा, B I M P, very very most important question. इसमें क्वेश्चन कह रहा है व्हाट इज बोरा, बोरेंस, बोरेंस क्या है, discuss the structure and geometry of diboranes. ठीक है, बोरेन क्या है और डाईबोरेन की ज्योमेट्री और इसका स्ट्रक्चर क्या होगा ये बताइएगा। ओके, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नवा क्वेश्चन है व्हाट आर लेंथेनाइड्स, लेंथेनाइड्स क्या है, how are they separated with each other, यानी लेंथेनाइड क्या है और इनको हम किस प्रकार से अलग कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं, ये आपका अगला क्वेश्चन है। ओके, ध्यान दीजिएगा, इसमें क्वेश्चन नंबर आठ और क्वेश्चन नंबर नौ बार बार एग्जामिनर इस प्रश्न को एग्जाम में डालते हैं, सो इस क्वेश्चन को आप ध्यानपूर्वक देख लीजिएगा। अगर आप चाहते हैं भैया तीस नंबर, ये तीस नंबर का सेक्शन है तो मैंने पहले भी आप लोग को एक क्वेश्चन बता दिया है, दूसरा आपका हो जाएगा डाइबोरेन का, तीसरा हो जाएगा लेंथेनाइड्स का। ओके, क्लियर है। चलिए अब हम बात करते हैं सेक्शन नंबर सी की। सेक्शन नंबर सी से केवल एक प्रश्न आपको अब हल करने होते हैं, पंद्रह नंबर का ये आपका सेक्शन होता है। ठीक है, पाँच सौ शब्दों में इसके उत्तर देने होते हैं। यहाँ से मैं आपको दो प्रश्न ऐसे बताऊंगा जो आपको लॉन्ग सेक्शन में गारंटी है आपको मिल जाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दस देखिएगा, what are three D series of elements. यहाँ पर है कि three D series of elements क्या है, डिस्कस दियर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास और ऑक्सीडेशन स्टेट और कैटालिक प्रॉपर्टी बताइएगा। ठीक है भाई, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, थ्री डी और फोर डी दोनों याद, आ, तैयार कर दिएगा। थ्री डी और फोर डी सीरीज जो एलिमेंट है वो क्या होते हैं, इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, ऑक्सीडेशन स्टेट और इनके कैटालिक प्रॉपर्टी, ये तैयार कर लीजिएगा। गारंटी है आपको पंद्रह नंबर के मिल जाएंगे, पंद्रह नंबर कंफर्म आपका हो जाएगा अगर ये तैयार है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर ग्यारह, जिसमें है compare the properties of group fifteen elements on the basis of the following. यहाँ पर है कंपेयर करना है प्रॉपर्टी किसका, ग्रुप 15 एलिमेंट्स का, किसके आधार पर, ये नीचे दिए गए हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के आधार पर, ऑक्सीडेशन के आधार पर, आयनाइजेशन पोटेंशियल के आधार पर और ऑक्साइड और हैलाइड्स के आधार पर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यह भी है। देखिए 2022 सत्र और 23 सत्र में अभी तक ये दोनों क्वेश्चन रिपीट किए जा चुके हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, जिसमें है राइट शॉर्ट नोट लिखने के लिए आया है। Nitrogen fixation, nitrogen fixation guarantee वाला प्रश्न बार बार रिपीट होते हैं, हर बार का ये एग्जाम में आता है, हर बार आता है। ठीक है, तो नाइट्रोजन फिक्सन अगर तैयार है तो 5 नंबर आपका क्लियर हो जाएगा। Biological roles of alkali and alkaline earth metal, ये तैयार है तो आपका 10 नंबर तैयार हो जाएगा, यानी 15 नंबर कंप्लीट। दोनों क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत टॉप के प्रश्न हैं ये। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, जिसमें दिया गया 13 नंबर क्वेश्चन है, डिस्क्राइब विथ प्रॉपर मैकेनिज्म। इनके आपको मैकेनिज्म देने हैं और मैकेनिज्म दोनों का बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। पिनाकोल, पिनाकोलिन रीअरेंजमेंट, ये आपको ऑर्गेनिक सिंथेसिस जो आपका पहला पेपर है केमिस्ट्री का, वहाँ भी देखने को मिलेगा। ये प्रश्न बार-बार organicchemistry में पूछा जाता है। इस बार ये पेपर नंबर सेकंड में भी टॉपिक है इसका। ठीक है, ये आपके पाठ्यक्रम में है पेपर नंबर फर्स्ट और पेपर नंबर सेकंड दोनों में। तो फर्स्ट का तो 100% कंफर्म होता है, सेकंड में इस बार आया है, हो सकता है रिपीट हो जाए। तो पिनाकोल एंड पिनाकोलिन रीअरेंजमेंट आपका तैयारी होगा क्योंकि आप पेपर नंबर फर्स्ट तैयार कर रहे होंगे। अब हम बात कर लेते हैं benzyl and benzylic acid rearrangement. ठीक है, तो ये रीअरेंजमेंट इस बार आने की संभावना 100% है पेपर नंबर सेकंड की। फर्स्ट का तो पिनाकोल पिनाकोलिन रीअरेंजमेंट तैयार है, अगर तैयार है तो सेकंड में आएगा तब भी आप कर ले जाएँगे। ठीक है, तो आपको सबसे ज़्यादा ध्यान किस पे देना है सेकंड के लिए, benzyl and benzylic acid rearrangement पर। ठीक है, तो दोस्तों पूरा जो प्रश्न पत्र था 2023 का मैंने कंप्लीटली डिस्कस कर दिया है। इसके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे, जो इस बार रिपीट होने वाले प्रश्न थे, वो भी मैंने बता दिया है। तो इन प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिएगा। कल की क्लास में ठीक इतनी टाइम, यानी कि आज तो क्लास में थोड़ा सा विलम्ब हो गया, लेकिन आपकी क्लास 9 बजे ही होगी। तो 9 बजे कल मैं आपको मॉडल पेपर दिखाने वाला हूँ, पेपर नंबर सेकंड का। फर्स्ट मैंने पेपर नंबर फर्स्ट का मॉडल पेपर दे दिया है, आप लोग playlist में जाकर के वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा और पीडीएफ भी ले लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।